नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए Video में। मैंने जो पिछली Video बनाई थी आपके लिए, उसमें मैंने आपको flexi cap fund के बारे में बताया था और कुछ टाइम पहले मैंने एक और Video बनाई थी जिसमें मैंने आपको multi cap fund के बारे में बताया था। इस Video में हम डिस्कस करेंगे कि flexi cap fund और multi cap fund में आखिर डिफरेंस क्या होता है, क्योंकि कई लोग को कंफ्यूजन हो जाती है कि जब मल्टी कैप में भी तीनों फंड्स में पैसा लगाया जा रहा है और flexi cap fund में भी तीनों फंड में पैसा लगाया जा रहा है, तो इन दोनों में बेहतर कौन सा है, क्या डिफरेंस है और कौन सा कम रिस्की है, कौन सा ज़्यादा रिस्की है। तो इस Video में आप लास्ट तक बने रहिए। इस तरीके की अगर कोई भी कंफ्यूजन आपके दिमाग में है तो वो इस Video के बाद क्लियर हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, multi cap fund में क्या होता है कि small cap, large cap, mid cap तीनों ही फंड में मैंडेटरी होता है कि फंड मैनेजर को 25% एटलीस्ट जो है वो इन्वेस्ट करना ही है और जो बचा हुआ 25% है वो उस पर डिपेंड करता है कि वो कहाँ इन्वेस्ट करें। Flexi cap fund में इस तरीके का कोई भी टर्म्स एंड कंडीशन नहीं होती है, वो कहीं पे भी किसी भी फंड में पैसा लगा सकता है। तो ये तो हुआ पहला और मेन डिफरेंस। दूसरा डिफरेंस ये हुआ कि जो multi cap fund होता है उसमें चूंकि मैंडेटरी कर दिया है कि 25% इन्वेस्ट करना है, तो फंड मैनेजर अपनी एक्सपर्टीज उतने अच्छे से नहीं दिखा पाता है, वो फ्री नहीं होता है कि वो अपना डिसीजन या अपना जो उसका पॉइंट ऑफ व्यू होता है वो उतने अच्छे से उसमें यूज़ नहीं कर पाता है जितना अच्छे से वो flexi cap fund में यूज़ कर सकता है। अब तीसरे डिफरेंस की बात करें तो जो flexi cap fund होता है उसमें मेजर जो पोर्शन इन्वेस्ट किया जाता है वो लार्ज कैप फंड में किया जाता है। इसके ठीक अपोजिट जो आपका multi cap fund होता है उसमें तो 25% से मैंडेटरी ही है, तो उसमें ऐसा नहीं होता, उसमें स्मॉल कैप फंड में ही ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होता है या एटलीस्ट 25% तो होता ही होता है। ऐसा नहीं हो सकता है कि उसमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लार्ज कैप फंड में कर दिया जाए। अब चौथा जो डिफरेंस होता है कि रिस्क के बेसिस पे क्या आप पूछते हैं दोनों में से रिस्की कौन ज़्यादा है, तो मल्टी कैप फंड जो होता है वो flexi cap fund के कंपैरिजन में ज़्यादा रिस्की होता है, क्योंकि इसमें तो 25% पैसा जो है आपका वो स्मॉल कैप फंड में लगा ही लगा है। तो दोनों में अगर आप रिस्क के बेसिस पे बात करें तो multi cap fund ज़्यादा रिस्की है in comparison of flexi cap fund. तो ये मेजर मेजर डिफरेंस हुए दोनों के बीच में। I hope आपको अब डिफरेंस क्लियर हो गया होगा कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है इन्वेस्टमेंट के बेसिस पे और रिस्क के बेसिस पे। अगर आपको ये डिफरेंस समझ में आए हो और Video पसंद आया हो तो आप प्लीज़ इस Video को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आपके लिए इसी तरीके के और भी वीडियोस ला पाऊँ। अगर आप पर्टिकुलर किसी टॉपिक पे Video चाहते हैं तो आप वो भी comment बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं, मैं उस पर भी Video बना दूंगी। चलिए आप सभी लोग अपना ध्यान रखें, मिलते हैं नेक्स्ट Video में। Bye bye and take care.